नमस्कार, मैं हूँ Ramesh Bhatt. आज मैं आपको जो खेती का मॉडल दिखाने जा रहा हूँ वो ऐसा मॉडल है जिसकी हम कल्पना करते हैं, जिसको हम कहते हैं इंटीग्रेटेड agriculture मॉडल। उस मॉडल में आपका खेती भी है, बागवानी भी है। बागवानी में भी आपके एप्पल ऑर्चर्ड है, kiwi ऑर्चर्ड है और तरह के प्लांट्स हैं। उसमें आपका पशुपालन भी है, उसमें आपका मछली पालन भी है, उसमें आपका मुर्गी पालन भी है, उसमें आपका बकरी पालन भी है। ये सारे काम एक छत के नीचे हुए हैं। मैं कहता हूं ना, जिन लोगों ने अपनी ज़मीनें बेच दी वो पछता रहे हैं, और जिनके पास अपने गांव में ज़मीन है वो उसमें निवेश कर रहे हैं। मैं आज आपको एक ऐसी शख्सियत से मिला रहा हूं जो एक पेशे से कॉरपोरेट लॉयर हैं। उन्होंने जो भी मुनाफा कमाया उन्होंने आकर अपने गांव में निवेश किया, अपने खेतों को आबाद किया। मैं lalit khati जी से आपको मिलाता हूं। ललित भाई, बहुत भल लागो मगे यहाँ है तुम तो हमेशा बात होची, तुम वाकई कमाल कर रखा है यहाँ।
धन्यवाद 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 आपका बहुत धन्यवाद। आप यहाँ आए और मेरे को बहुत खुशी हुई। इतना बड़ा चैनल आज मेरे बगीचे में आया है, मुझे बहुत खुशी हुई। दिल से आपका मैं आभार व्यक्त करता हूँ।
लेकिन उससे ज़्यादा मुझे खुशी ये हुई है कि आप ये पैसा शायद कहीं और भी लगा सकते थे। आपके दिमाग में क्यों आया कि आपको अपने ही गांव में, अपने ही खेतों में निवेश करना है?
मैं यहीं खेला हूँ, यहीं खेल कूद के बड़ा हुआ हूँ और बागवानी अपने नाना नानी से सीखी है। उनके साथ मिर्ची के पौधों में पानी डालना, नौले से पानी लाना, गधेरे से पानी लाना, ये सारी चीज़ें इसी जगह से सीखी है। तो मेरा लगाव आज से नहीं, चालीस साल पुराना लगाव है यहाँ से।
और आपने बहुत कुछ यहाँ पर किया, मुझे तारीफ़ करनी होगी कि मैं जिस उत्तराखंड में जिस agriculture मॉडल के लिए आपसे बात कर रहा था, वो agriculture मॉडल मुझे यहाँ पर देखने को मिला। तो ये एक कॉरपोरेट लॉयर प्रोफेशन बिल्कुल अलग, तो यहाँ ध्यान कैसे आया आपका?
ऐसा है कि मैंने आपको जैसे अभी बताया कि आ, मेरा चालीस साल पुराना लगाव है यहाँ से और मैं हर महीने जब मेरे पास अपना पर्सनल व्हीकल नहीं था, ट्रांसपोर्ट से भी एवरी मंथ मैं यहाँ आया करता था और आके यहाँ के लोगों से मिलना, यहाँ के मेरी उम्र के लोगों के साथ बातचीत करना और फिर सोशल मीडिया के थ्रू भी कई जगह हिमाचल में मैं गया हूँ तो वहाँ देखा कि लोग agriculture पर इतने डिपेंडेंट हैं कि वो पलायन ही नहीं करते। उनकी सारी सोर्स ऑफ इनकम ही agriculture है, वो बाहर नहीं जाते हैं, खेती वहीं करते हैं, पशुपालन करते हैं। और एप्पल का तो खैर सबसे बड़ा हब इंडिया में मैं समझता हूँ कि जे एंड के के बाद हिमाचल प्रदेश ही है। तो वहाँ से भी मेरे दिमाग में, मैं 2015-16 में जब हिमाचल गया तो वहाँ से भी मेरे दिमाग में आया कि क्यों हमें भी, हमारी खेत जो है बंजर पड़ रहे हैं, क्यों ना इन पर भी हम अप्लाई करें। तो ये एक ट्रायल भी समझो और पूरा लाइफ की अपनी सारी पूंजी भी लगा दी इसमें और अपनी पूरा एक्सपीरियंस भी लगा दिया, सब कुछ इधर लगा दिया इस ऑर्चर्ड में।
तो मुझे लगता है कि सोमेश्वर का ये पहला इंटीग्रेटेड मॉडल होगा। अब आप मुझे बताइए horticulture में क्या-क्या आपने कौन-कौन से प्लांट्स यहाँ पर लगाए? एप्पल तो मैं देख रहा हूँ।
एप्पल है यहाँ और उसके बाद kiwi है। kiwi की यहाँ चार वैरायटीज़ हैं।
हम्म।
प्लम है, पीच है और सिट्रस प्लांट करीबन सात आठ सौ सिट्रस प्लांट है। टोटल मिला के तीन हज़ार प्लांट इस बगीचे के अंदर है।
आपने पशुपालन, मुर्गी पालन, मछली पालन सब और सब में प्रयोग किया है, तो ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आया?
ये कॉन्सेप्ट मुझे सिखाया इन सेब और kiwi ने।
हम्म,
एक्चुअली क्या होता है एक प्लांट को लगाने के लिए आपको कर, कम से कम चार से पाँच डलिया गोबर चाहिए। अब हम रोड से हाईवे से 700 मीटर ऊपर हैं, एलिवेटेड में 500 मीटर का फ़र्क है। तो जब हमने देखा यार 2200 प्लांट लगाने के लिए गोबर कहाँ से लाएँ, हमने गाड़ियों से मंगाया जो बेसिकली हमें ज़रूरत थी, फिर ढुलान कराया। फिर मैंने सोचा एक दिन यार इतना गोबर अगर हमें चाहिए होगा तो जो टोटल प्रोजेक्ट की कॉस्ट है 25 परसेंट तो गोबर ही ले जाएगा, तो 25 percent is the huge amount.
हम्म, हम्म।
फिर हमने कहा कि अगर हमने काम ही करना है, लॉन्ग टर्म काम करना है, तीस पैंतीस साल का ये प्रोजेक्ट है, तो क्यों ना हम गायों को पाल लें। ये गायें जो हैं इन सेब और kiwi के प्लांट ने पलवाई हैं कि भाई गोबर चाहिए हमें, एवरी फिफ्टीन डेज़ में, ट्वेंटी डेज़ में हमें गोबर चाहिए होगा, इसलिए हमें दस गायें भी पालनी पड़ी। और उनका गोबर इतना सफिशिएंट होता है कि मुर्गी का दाना भी इस गोबर से निकल जाता है। आप मानेंगे, सारी मुर्गियाँ उस गोबर में जाके सारा अपना दाना निकाल लेती है।
आपने बिल्कुल एक इंटरडिपेंडेंट कॉन्सेप्ट तैयार कर लिया।
और इंटीग्रेटेड मॉडल तो मैंने आपके चैनल से ही सीखा, मैं सच बताऊँ, आपके चैनल के माध्यम से मैं आपको बताना, लोगों को बताना चाहता हूँ कि इंटीग्रेटेड वर्ड मैंने आपके वर्ड आपसे ही सुना है।
मैं जो जिस जिसकी कल्पना करता था वो आपने यहाँ पर रेप्लिकेट किया। साथ ही साथ अगर जो देश दुनिया से जो लोग, मैं आपको बताऊँ, someshwar घाटी इतनी खूबसूरत है, आप अगर यहाँ आएंगे आप इसे निहारते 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 निहाल हो जाएंगे, इतना खूबसूरत है हमारा सोमेश्वर। लेकिन मैं कहूँगा कि अभी सोमेश्वर को पर्यटन के वो पंख नहीं लगे, लेकिन अगर आप एक बार सोमेश्वर आ गए, आप सोमेश्वर आए बिना दोबारा नहीं रह सकते। और हमारे खाती भाई ने तो आतिथ्य का भी बड़ा खास इंतजाम कर रखा है, तो यहाँ जब भी आप आएँ तो आप यहाँ ज़रूर आएँ। थोड़ा बताइए कि आपने जो ये क- विला बनाए हैं, मैं क्योंकि मैं यहीं रहा हूँ कल रात, तो मुझे बड़ा आनंद आया, इतना खूबसूरत और एक शानदार आर्किटेक्चर, जो हमारा अपना आर्किटेक्चर है, उत्तराखंड का आर्किटेक्चर है, उसको आपने रेप्लिकेट किया है।
बिल्कुल वही, बिल्कुल कॉटेजेस बनाने का मैं आपको एक बताता हूँ कॉन्सेप्ट क्यों दिमाग में आया। अब मैं डेली यहाँ रहता था, ऊपर नीचे अप एंड डाउन करना पड़ता था, यहाँ सात आठ लोगों का स्टाफ हमेशा रहता है, तो ये मेरे लिए भी खाना बना देते थे। फिर रात का हमने सोचा यार दो कमरे बना लेते हैं, बार बार ऊपर नीचे जाओ, बूढ़े माता पिता हैं उनको क्या तकलीफ देनी है, क्योंकि फैमिली मेरी दिल्ली में रहती है, मदर फादर इधर रहते हैं, तो हमने सोचा दो कमरे बना लेते हैं चलो। तो दो कमरे बनाते बनाते ऐसा विचार आया कि क्यों ना इसको कॉटेज में ही कन्वर्ट कर दिया जाए, लकड़ी वुडन यहाँ है ही, और फ्लोर भी वुडन की, पैनलिंग भी वुडन की, रूफ भी वुडन की, तो हमने इसको छः कॉटेजेस बना दिए। और फिर एक दिमाग में रहता ही है कि एक अच्छा किचन और अच्छा वॉशरूम ज़रूर होना चाहिए, तो उसको फॉलो किया तो एक अपने आप चीज़ निकल के आ गई अच्छी चीज़ में।
और मुझे सबसे बड़ी बात है, आपको जो कुजीन है ना, जो उत्तराखंड की कुजीन है, जिसकी मैं अमूमन चर्चा करता हूँ कि देश दुनिया में बेस्ट कुजीन हमारे उत्तराखंड की है, ऑर्गेनिक है, आपको हेल्दी रखती है। तो वो कुजीन आपको यहाँ मिलने, तो आपने तो सारे पहाड़ी उत्पाद उगा भी रखे हैं और बना भी रहे हैं आप,
सब, सबका ट्राई, सबका ट्राई करते हैं हम यहाँ। रोज़ कुछ नया हम पहाड़ का बनाते हैं। अभी हमने नेटल की, जिसे हम शिशूण बोलते हैं और कई लोग बिच्छू घास बोलते हैं, उसकी सब्जी बनाई, वो भी एक अद्भुत बनी। और रागी के पराठे वो अद्भुत बनते ही हैं।
जो आज आपने हमें खिलाए, और लाल भात की खीर भी खिलाई।
आज आज आपको खिलाया और आपने लाल भात की खीर खिलाई, तो वो लाल चावल की खीर यहाँ का तो इसको तो लाल धान का कटोरा बोलते हैं सोमेश्वर को, यहाँ पर उपराव में यही होता है और इतना बढ़िया बनता है इसका जो आपने तो टेस्ट कर ही ली है।
हाँ। हम्म।
तो आपके चैनल के माध्यम से मैं लोगों को कहूँगा कि ज़रूर लाल भात की खीर एक बार ज़रूर खाएं और उसका मज़ा लें। और नई नई चीज़ें तो पहाड़ में बनती ही रहती हैं।
और मैं अब आपको जरा सोमेश्वर के दर्शन करा दूं, वो इसलिए करा दूं क्योंकि मैं चाहता हूं ये इसका जो सोमेश्वर का पोटेंशियल है ना, ये तस्वीरों में आप देख रहे हैं, मैं सिर्फ पीछे से कमेंट्री कर रहा हूं। ये सोमेश्वर ऐसा लगता है देवताओं ने स्पेशल ढंग से बनाया हुआ है और इसकी खूबसूरती प्रकृति ने इस कदर दी है कि आने वाले समय में मैं समझता हूं, जैसे नैनीताल और मसूरी है, मेरी बात आप ध्यान रखिएगा, जैसे नैनीताल और मसूरी है, आप एक नज़र अगर देखेंगे ये हमारा सोमेश्वर इतना खूबसूरत है साहब। और मैं इसलिए आपको बार-बार इस सोमेश्वर के दर्शन करा रहा हूं क्योंकि सोमेश्वर भी आपके दर्शन के लिए ललायित है। तो आइए हमारे सोमेश्वर में आइए, हमारे सोमेश्वर में रहिए, हमारे सोमेश्वर में प्रकृति ने जो चार चांद लगाए हैं उसको निहारिए, निहाल होके जाइए यहाँ से। और हमारे खाती भाई ने जो यहाँ पर आतिथ्य का इंतज़ाम किया हुआ है उसका भी आप आनंद उठाइए। मैं यकीन से कह सकता हूँ, प्रकृति की गोद में, प्रकृति के सानिध्य में, इस अद्भुत वातावरण में अगर आपने दो दिन भी बिता लिए, आप तरोताज़ा हो जाएंगे। आपके अंदर एक ऐसी स्फूर्ति आ जाएगी कि मैं कहूँगा इससे बड़ा आनंदोत्सव जीवन में कुछ और हो ही नहीं सकता। खाती भाई बहुत धन्यवाद, बहुत आपने एक मिसाल कायम की है और मैं समझता हूँ हमारी जो ये स्टोरी देख रहे होंगे और जो लोग दिल्ली या देश दुनिया में रहते हैं, अब वो वापस आना शुरू करेंगे। अपनी मिट्टी का कर्ज भी तो चुकाना है, है ना।
बिल्कुल चुकाना है।
यहाँ आके निवेश करिए, यहाँ आके कुछ करिए, अपने ताले पड़े घरों को दोबारा खोलिए, अपने गांव में रौनक लाइए। एक मैसेज मैं चाहता हूँ आपसे फाइनल, जो हमारे बाहर के लोग हैं, प्रवासी उत्तराखंडी, उन तक भी जाए।
जितने भी प्रवासी हैं वो सक्षम भी हैं। मैं समझता हूँ कि छोटे से अमाउंट से investment करके जो बंजर ज़मीनों में घास उग रही है उस घास को मत उगने दो, उस घास की जगह कुछ पोटेंशियल सब्जियां उगा लो। इतनी सारी गवर्नमेंट की स्कीमें हैं, हालांकि मैंने किसी स्कीम का फ़ायदा नहीं उठाया, मैं इंडिपेंडेंट सारा काम किया है। वो लोग कर सकते हैं, सक्षम है। मछली तालाब बनाएं, मुर्गी पालन करें, गोट farming करें, कुछ तो करें, कुछ भी इंटीग्रेटेड ना मॉडल ना करें, इंडिविजुअल मॉडल पर काम करें।
बिल्कुल,
बस यही एक मैसेज मेरा उन लोगों के लिए है। आप पंद्रह बीस हज़ार की नौकरी को छोड़ के यहाँ अपने पहाड़ में आइए। रिवर्स प्लान, रिवर्स प्लान कोई वर्ड ही नहीं है, आप यहाँ काम कीजिए बस। हम यहीं के, हमने हमने क्या रिवर्स, हमारे लिए रिवर्स थोड़ी है, हम तो यहीं के ही हैं, हमें यहीं काम करना है।
बस और हाँ, बिल्कुल,
बस यही मेरा एक मैसेज है उन लोगों के लिए।
बहुत धन्यवाद। तो मेरा तो बस एक ही मैसेज रहता है और पिछले कई दिनों से, ज़मीन मत बेचना, हाँ ये ज़मीन का श्रृंगार करना, माँ और मातृभूमि का सौदा नहीं करते, तो ये मिट्टी हमारी माँ है, इसलिए इसकी जितनी सेवा करोगे, आपका बैंक है ये, और इसमें सेवा जो आप कर रहे हो ना, वही आपका निवेश है, वही आपका लॉन्ग टर्म investment प्लान है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हमारी इस खास पेशकश को देखने के लिए।